हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Mafuja Ki Rasoi. आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे हैं। दोस्तों, आज हम बनाएंगे चावल और नारियल की एक बहुत ही स्वादिष्ट और आसान सा लड्डू। इसे बनाने के लिए हमें कोई भी तेल या घी नहीं चाहिए। तो हमें चाहिए चावल, नारियल, गुड़, थोड़ा सा नमक और नारियल का पानी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले इस बड़ी सी बोल में चावलों को निकाल लेंगे और इसे बनाने में मेरी भाभी मुझे हेल्प कर रही है। अब चावल में हम डालेंगे थोड़ा सा नमक और नमक को चावल के साथ अच्छे से मिला लेंगे। अब डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी। हमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालना है क्योंकि एक बार में ज़्यादा पानी डालने से चावल ज़्यादा गीला हो जाएगा। तो इसे हम थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाते जाएंगे चावल में। हमें कुछ इस कंसिस्टेंसी पर चावल को रखना है। तो इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद इसे कम से कम 10 मिनट तक रेस्ट पर रखना पड़ेगा ताकि चावल थोड़ा फूल जाए। अब इसे ढक के साइड पर रख देंगे और नारियलों को छोटे-छोटे पीसेस पे कट कर लेंगे। नारियलों को पहले हम थोड़ा बड़ा पीस में काटेंगे, फिर इसको छोटे-छोटे पीसेस में काट कर लेंगे। छोटा पीसेस में काट करने से नारियल को पीसने में हमें आसानी होगी। नारियल को काटने के बाद हम काट लेंगे गुड़ को। गुड़ को हम चाकू से कुछ इस तरह से काट लेंगे। और फिर हम आगे बढ़ेंगे। तो देखिए दोस्तों, चावल ने पानी सूख लिया और चावल थोड़ा फूल भी गया। तो गैस पर कढ़ाई चढ़ा दिया है और कढ़ाई गर्म होने के बाद डालेंगे चावल। चावल को हम मीडियम हीट पर ड्राई रोस्ट करेंगे और इसी बीच चावल को हम, हमें लगातार चलाना पड़ेगा। थोड़ी ही देर में चावल फूटना शुरू करेगा। जब पूरा चावल फूट के रेडी हो, लाल हो जाएगा तब हमको ये पता चल जाएगा कि चावल एकदम रेडी हो गया है। तो हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। तो देखिए दोस्तों, ऑलमोस्ट सारे चावल जो है वो फूट गया है और ये चावल लाल लाल हो गया है। तो अब ये रेडी हो चुका है। इसी प्रोसेस पर अब हम सारे चावलों को रोस्ट कर लेंगे।
और रोस्ट किया हुआ चावलों को हम थोड़ा ठंडा कर लेंगे और फिर मिक्सी पे इसे एकदम फाइन पाउडर जैसा बना लेंगे। अब थोड़ा ठंडा किया हुआ चावलों को हम मिक्सी के जार में डालेंगे और इसे एकदम फाइन आटे जैसा पीस लेंगे। अब हम नारियल के पीसेस और गुड़ को मिलाकर एक साथ में थोड़ा दरदरा सा पीस लेंगे। नारियल को हमें एकदम फाइन नहीं करना है क्योंकि नारियल का छोटा छोटा पीसेस अगर मुंह में आ जाएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। तो मैंने इस, इसे इस तरह से पीस लिया है। अब हम चावल के आटा और नारियल की मिक्सर को एक साथ में मिला लेंगे। दोस्तों, मैंने इसे बड़े वाला जो बोल था उसमें ट्रांसफ़र कर लिया क्योंकि इसे अच्छी तरह से मिक्स करना पड़ेगा। अब हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। ये सूखा है और इसको हम बाइंड नहीं कर सकते, तो इसलिए अब हमें इसमें मिलाना है नारियल का पानी। थोड़ा थोड़ा नारियल पानी डालकर हम इसे मिलाते जाएंगे। दोस्तों, चम्मच से मिक्स करने से ये अच्छी तरह से बाइंड नहीं होगी। इसी स्टेज पर आप मीठा चेक कर लीजिए। मुझे मीठा थोड़ा कम लगा तो मैंने इसमें थोड़ा और गुड़ ऐड कर दिया और फिर इसे अच्छी तरह से मिला दिया। देखिए दोस्तों, ये नीचे से अभी भी सूखी है, तो इसमें इसलिए मैंने इसमें थोड़ा और नारियल का पानी ऐड कर दिया। मैंने एक गिलास नारियल का पानी लिया था और बस इतना रह गया। अब इसे लड्डू की शेप देकर चेक कर लेती हूँ कि लड्डू बनता है कि नहीं। हाँ, ये बन रहा है, तो हमारा मिक्सर बिल्कुल रेडी है। तो चलिए फटाफट से हम लड्डू बना लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, चावल और नारियल के लड्डू बनके एकदम रेडी हो गया है। आपने देखा मैंने इसमें एक बूंद भी तेल या एक चम्मच भी घी नहीं डाला। आप इसे सर्दियों में पाँच से सात दिनों तक आराम से प्रिजर्व करके रख सकते हैं और फ्रीज पे तो ये एक महीने तक आप रख सकते हैं। आटा और नारियल के मिक्सर को आप लड्डू के शेप दिए बिना भी ऐसे ही खा सकती है। चाय के साथ ये बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको ये लड्डू की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक और शेयर कीजिए और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल बटन को ऑन कर दीजिए। दोस्तों, तो मिलते हैं हम अगली वीडियो पर, तब तक के लिए बाय, थैंक यू।